How to Cross out Text and Discord Guys, Discord की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कीसे Discord के अंदर आपने Text को Format कर सकते हैं मतलब अगर आप Format Change करना चाहते है अब आपने Text को Bold करना चाहते है, Italic करना चाहते है, Underline करना चाहते है या अगर आप Strike True करना चाहते है तो आप कैसे कर सकते है? तो बहुत सिंपल प्रोसेस है आपने डिस्कोट को अपने पीसी अपने लैप्टॉप के अंदर उपिन करना है इन दिन आपने जाना है चैट में ठीक है डालने होंगे like this तो आपका जो टेक्स्ट होगा वो बोल्ड हो जाएगा like this ठीक है तो आप इसी तरह टेक्स्ट को बोल्ड लिख सकते हैं अगर आप italic लिखना चाहते हैं तो आपने एक asterisk डालना है like this and उसके बाद आपने टेक्स्ट लिखना है ठीक है so यहां पर मैं टेक्स्ट लिख देता हूँ italic उसके बाद आपने दुबारा asterisk डालना है एक ठीक है like this तो इससार आप italic लिख सकते हैं अगर आप underline करना चाहते हैं तो आपने इस sign को डालना है ठीक है underline को दो दफा ठीक है and उसके बाद आपने अपना text टाइप करना है यहां पर मैं लिख देता हूँ underline and text type करने के बाद आपने यहां पर दुबारा दो underline sign जो है वो add करने है ठीक है and sign add करने के बाद आपने इसको एंडर करना है तो आपका जो text होगा वो underline हो जाएगा ठीक है सो आप इस तरह text को underline कर सकते हैं अबर अगर आप strike through करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है लेट से अगर आप cross text लिखना चाहते हैं तो आपने simply उस text से पहले दो tildies को add करना है इस sign को ठीक है आपने दो दफा इसको add करना है इन दिन आपने अपना text type करना है ठीक है एंड़ टेक्स टाइप करने के बाद आपने दुबारह इस sign को add करना है लाइक डिस ठीक है तो आपका जो text है वो cross हो जाएगा ठीक है आपने text को cross कर सकते है underline कर सकते है italic कर सकते है, bold कर सकते है and that's it आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा and मिलते हैं पर नेक्स टूडियो में तब तक के लिए take care and good bye